केंद्रीय विद्यालय भारत में प्राथमिक व माध्यमिक शिक्षा का एक प्रबंध है, जो मुख्यतः भारत की केंद्र सरकार के कर्मचारियों के बच्चों के लिए बनाया गया है। इसकी शुरुआत उन्नीस में हुई थी और तब से यह भारत के केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड से अनुबंधित है। इस समय भारत में केंद्रीय विद्यालयों की संख्या ग्यारह सौ निन्यानवे है या इससे अधिक हो सकती है। इसके अतिरिक्त विदेश में तीन केंद्रीय विद्यालय हैं, जिनमें भारतीय दूतावासों के कर्मचारियों और अन्य प्रवासी भारतीयों के बच्चे पढ़ते हैं। विद्यालयों में भारत के राष्ट्रीय शिक्षक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद के पाठ्यक्रम का अनुसरण किया जाता है। सभी केंद्रीय विद्यालयों का संचालन केंद्रीय विद्यालय संगठन नाम की एक संस्था करती है। जब हमारे बच्चे ऐसे ही किसी विद्यालय में पढ़ते हैं तो उनकी ऑनलाइन फ़ीस हमें जमा करवानी पड़ती है। यदि आप किसी ई मित्र की दुकान पे जाते हैं तो वहाँ आपको साठ से सत्तर रुपये इसके लिए पे करना पड़ता है, मगर यदि आप, आप उसको अपने अपने फ़ोन पे पे करते हैं तो ये आपके लिए बिल्कुल फ्री होगा। तो आज के वीडियो में हम आपको यही बताने वाला हूँ कि आपको केंद्रीय विद्यालय की जो फ़ीस होती है वो ऑनलाइन कैसे पे करनी है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। Let's get begin.
दोस्तों KVS यानी केंद्रीय विद्यालय संगठन की फीस डिपॉजिट करने के लिए सबसे पहले आपको इस इंटरफेस पे आना होगा। आएगा इसके लिए मैं आपको वीडियो के नीचे जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसमें लिंक दे रहा हूँ, उस लिंक के थ्रू आप सीधा इस इंटरफेस पे आ सकते हैं। जैसे ही आप इस इंटरफेस पे आएंगे आपको नीचे वाली साइड में स्क्रॉल करना है और स्क्रॉल आप जब स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको एक टैब मिलेगा फीस डिपॉजिट, इस पर आपको एक बार टैप कर देना है। जैसे ही आप इस पर टैप करेंगे आपके पास में नेक्स्ट इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे। पहला जो ऑप्शन है वो है click here for online payment. अगर आपको अपनी फ़ीस डिपॉजिट करनी है, ऑनलाइन पेमेंट करना है तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। अगर आपको आपने पहले ही अपनी फ़ीस जमा कर दी है और उसके लिए यदि आपको अपनी जो रिसिप्ट है उसको प्रिंट करना है तो आपको सेकंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। और यदि आपको अपना चालान जनरेट करना है और जो रिसिप्ट है वो देखनी है तो आपको तीन नंबर वाले पॉइंट पे क्लिक करना है। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताता हूँ कि किसी भी KVS के किसी भी स्टूडेंट की जो फीस है वो कैसे जमा करवाई जाती है। तो आपको एक नंबर वाले ऑप्शन पे टैप कर देना है। जैसे ही आप इस पर टैप करेंगे नेक्स्ट इंटरफेस आपके सामने दोबारा आ जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं इस साइड में जब आप देखेंगे तो आपके सामने तीन ऑप्शन है। पहला है स्टूडेंट यूनिक आईडी, दूसरा है डेट ऑफ बर्थ और तीसरा है कैप्चा। स्टूडेंट जो यूनिक आईडी है उसमें आपको एक जो केंद्रीय विद्यालय संगठन है वो हर स्टूडेंट को एक आईडी देता है, वो आईडी इसमें डालनी है, डेट ऑफ बर्थ डालनी है और आपका जो कैप्चा है वो यहाँ पे डाल देना है। तो आपका समय बचे इसके लिए मैं आपको ये डाल के दिखा देता हूँ।
जैसे ही आप ये पूरी जानकारी इसमें फिल कर लेते हैं, उसके बाद में नीचे आपको लॉगिन वाला बटन जो है उस पर एक बार टैप कर देना है। जैसे ही आप टैप करेंगे आप अगला जो इंटरफेस है उसके ऊपर पहुंच जाएंगे। अगला जो इंटरफेस है उसमें आपका नेम मिलेगा, आपकी डेट ऑफ बर्थ मिलेगी, आपकी जो यूनिक आईडी है वो वो मिलेगी, आपकी कौन सी क्लास है वो मिलेगी और आपका स्कूल का नाम क्या है वो नाम भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। नीचे आपको यहाँ पे एक आइकन दिया गया है मेक पेमेंट के नाम से, इस पर एक बार आपको टैप कर देना है। जैसे ही आप टैप करेंगे
आप इस इंटरफेस पे आ जाएंगे जिसमें आपको आपकी जो डिटेल्स हैं वो कंफर्म करवाई जाएंगी और आपको केवल आपका मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी डालनी है। तो जहाँ पे मोबाइल नंबर वाला बॉक्स दिया गया है उसमें आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है और जहाँ पे ईमेल आईडी वाला बॉक्स दिया गया है वहाँ पे आपको अपनी ईमेल आईडी डालनी है। साथ में ही आपने जो भी डिटेल्स यहाँ पे भरी हैं वो एक बार आपको यहाँ पे चेक कर लेनी है। उसके बाद नीचे लिखा हुआ है मेक पेमेंट, इसके ऊपर एक बार आपको टैप कर देना है। जैसे ही आप टैप करेंगे आप अगले इंटरफेस पे आ जाएंगे जहां पे आपको अपना पेमेंट गेटवे मिलेगा। यहां से आपको क्या करना है, अपना जो कार्ड का नंबर है वो डालना है, साथ ही आपका जो कार्ड है उसकी एक्सपायरी डेट और ईयर और मंथ और उसका सीवीवी डाल के कार्ड होल्डर का नाम डालना है और नीचे लिखा हुआ है मेक पेमेंट। जैसा कि आप हमेशा करते ही आए हैं वैसे ही आपको यहाँ पे करना है, लेकिन ध्यान रखें ये पेमेंट केवल आपके एटीएम कार्ड से ही किया जाएगा। पेटीएम या फ़ोनपे वगैरह जो वॉलेट होते हैं उनसे पेमेंट नहीं होगा, केवल कार्ड से पेमेंट होगा। तो नीचे लिखा हुआ मेक पेमेंट, उसके ऊपर एक बार आपको टैप कर देना है। जैसे ही आप टैप करेंगे उसके बाद में जो अगला इंटरफेस आएगा वो आपके सामने आ जाएगा। तो ध्यान रखें आपका जो नंबर है वो सही होना चाहिए। उसके बाद में अगला जो इंटरफेस है आपके सामने आप देख पा रहे हैं ये है, इसमें आपके नंबर का जो ओटीपी है वो ओटीपी आपके सामने आएगा। आपके फ़ोन पे जो ओटीपी आता है वो ओटीपी आपको यहाँ पे डालना है, जिससे आपका जो पेमेंट है वो सक्सेसफुल हो जाएगा। जैसे ही आपका पेमेंट सक्सेसफुल होता है आपके सामने ये इंटरफेस आ जाएगा। इसमें आप साफ साफ देख सकते हैं आपका स्टूडेंट जो है उसकी आईडी है और आपका जो पेमेंट है वो सक्सेसफुली सबमिटेड हो चुका है। तो इस प्रकार से आप अपना जो स्टूडेंट है उसकी फ़ीस ऑनलाइन डिपॉजिट करवा सकते हैं।
तो अगर आपको अपनी जो फ़ीस की रिसिप्ट है वो अगर प्रिंट करनी है तो आपको ये सेकंड वाला जो ऑप्शन है उसके ऊपर एक बार आपको टैप करना है। जैसे ही आप टैप करेंगे आपका नेक्स्ट इंटरफेस आपके सामने इस तरह से आ जाएगा। जैसे ही आपके सामने ये इंटरफेस आएगा आपको यहाँ पे फिर से अपना लॉगिन आईडी और जो डेट ऑफ बर्थ है वो डाल के एक बार फिर से लॉगिन करना है। जैसे ही आप ये पूरी जानकारी इसमें फिल कर लेते हैं उसके बाद में नीचे आपको लॉगिन वाला बटन जो है उस पर एक बार टैप कर देना है। जैसे ही आप टैप करेंगे आप अगला जो इंटरफेस है उसके ऊपर पहुंच जाएंगे। तीसरी चीज़ इस पर यहाँ है click here to generate challan and print receipt. यहाँ पे अपनी जो चालान है वो जनरेट करने के लिए फिर से आपको एक बार यहाँ पे टैप कर देना है। जैसे ही आप टैप करेंगे फिर से आपको अपनी student ID, date of birth और कैप्चा डाल के यहाँ पे एक बार आपको फिर से क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे इस नेक्स्ट इंटरफेस पे आप दोबारा पहुँच जाएंगे। तो जस्ट ए सेकेंड। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे एक बार फिर से आपके पास में तीन ऑप्शन है, मेक पेमेंट, जनरेट चालान और प्रिंट रिसिप्ट। यहाँ पे आपको तीन नंबर वाला जो ऑप्शन है उसके ऊपर एक बार आपको टैप कर देना है। जैसे ही आप टैप करेंगे आपके सामने दो ऑप्शन हैं। इस साल में यानी इस सत्र में जितनी बार भी आपने अपनी फ़ीस डिपॉजिट की है उतनी जो ट्रांजैक्शन है वो आपके सामने आ जाएंगे। इसको अगर आपको डाउनलोड करना है तो यहाँ पे जो ऑप्शन दिया गया है प्रिंट वाला, इसके ऊपर एक बार आपको टैप कर देना है। जैसे ही आप टैप करेंगे यहाँ पे आपके सामने डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा, आप यहाँ से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। नीचे वाले को भी अगर आपको डाउनलोड करना है तो फिर से इस पर टैप कीजिए, ये भी आपके सामने डाउनलोड हो जाएगा। ये कैसा दिखाई देता है ये मैं आपको अभी दिखा देता हूँ। तो जस्ट ए सेकेंड। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं इसकी जो रिसिप्ट है वो आपके सामने आ गई है। इसको कुछ निजी कारणों की वजह से ब्लर किया गया है। तो आप ये देख सकते हैं कि इसकी student ID, date of birth, name of father, इसकी क्लास कौन सी है, फाइनेंशियल ईयर कौन सा है, ये सब आप यहाँ पे देख सकते हैं। और इसकी फ़ीस कितनी जमा हुई है वो आप यहाँ पे बड़ी ही आसानी से देख सकते हैं। वन एट डबल ज़ीरो यानी अट्ठारह सौ रुपये इसके जमा हुए हैं, वो यहाँ आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो इस प्रकार से आप जो केंद्रीय विद्यालय है उसमें बड़ी ही आसानी से अपनी फ़ीस डिपॉजिट कर सकते हैं और अपना जो चालान है वो जनरेट कर सकते हैं। उम्मीद है मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको समझ में आई होगी और पसंद भी आई होगी। अगर ऐसी ही जानकारी आपको रोज़ चाहिए तो अभी वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ में फेसबुक और व्हाट्सएप पे शेयर करें, नीचे कमेंट सेक्शन में जाके एक कमेंट ज़रूर करें और ऐसे ही वीडियो रोज़ देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल ज़रूर दबा लें। मैं मैं मिलता हूँ आपसे एक और नए वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग। आपका समय शुभ हो।